मित्रों नमस्कार। Parameter of law के इस चैनल में मैं आपका मित्र अशोक कुमार शर्मा, रिटायर्ड न्यायाधीश, आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय, जिसे शॉर्ट में JJ act, juvenile justice act 2015 कहते हैं, के बारे में इस वीडियो में बतलाने जा रहा हूं। सबसे पहले 2000 में juvenile justice care and protection of children act आया था, जो बाद में रिपील कर दिया गया और उसके स्थान पर juvenile justice care and protection of children act 2015 लाया गया। लेकिन निर्भया केस होने के बाद juvenile justice care and protection act children act 2021 में कुछ amendments इस एक्ट में किए गए। ये जो इसका ऑब्जेक्ट ये है इस अधिनियम का कि जुवेनाइल जो बालक हैं जिनकी आयु 18 साल तक की है, 16 और 18 के बीच के है या उससे छोटे हैं, किशोरावस्था में अपरिपक्व हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग इतनी नहीं है, टैक्ट फॉर। तो इसमें सबसे पहले इतिहास में बताता हूँ। सबसे पहला एक्ट था जो 1986 का था, फिर 2000 में आया, फिर 2015 में आया, जिसमें amendment करके 2021 में ये एक्ट में कुछ महत्वपूर्ण संशोधन किए गए। प्रत्येक व्यक्ति की सामान्यतः जो प्रारंभिक अवस्था होती है, जैसे बचपन होता है, बचपन में वो फिजिकली और मेंटली उतना डेवलप नहीं होता है। समय और समाज तथा माता पिता के संरक्षण में वो सारी जानकारी पाता है। पहले शुरू में वो अपरिपक्व होता है, अपरिपक्व अवस्था निकलती जाए, जैसे जैसे उसमें मैच्योरिटी आती जाती है तो इसके टूल्स के लिए they can easily abated, किसी दूसरे के द्वारा बच्चों को उकसाया जा सकता है, ईजिली उन्हें मैनिपुलेटेड किया जा सकता है। इस उद्देश्य से ये जेजे एक्ट के प्रावधान अत्यंत महत्वपूर्ण है। क्रिमिनल्स के द्वारा बच्चों को, चूंकि वो इनोसेंट होते हैं, उतनी समझ उन्हें नहीं होती है, आसानी से उन्हें टारगेट बना लिया जाता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 15(3) में तथा अनुच्छेद 39 ई और एफ में एवं अनुच्छेद 51 में समाज और राज्य का ये फंडामेंटल ड्यूटीज बताई गई है कि वो बच्चों के केयर और प्रोटेक्शन पर ध्यान दे। अपराध को रोकने के लिए कई बार इंटरनेशनल कन्वेंशंस हुए। भारत ने समय समय पर राइट्स ऑफ चाइल्ड के बारे में इसके बाद कुछ कानून बनाए। 1959 में ये कन्वेंशन हुआ था, उसके बाद 89 में हुआ, यूएन रूल्स भी थे, केयर प्रोटेक्शन, न्याय प्रशासन बना रहे, डेवलपमेंट हो बच्चों का और क्या उनको रिलीफ रिहेबिलिटेशन वगैरह के लिए दिया जाए, स्पीडी उन्हें डिस्पोजल मिले केसेस का, क्योंकि बच्चों के प्रति बहुत सारे अपराध होते हैं। इसी उद्देश्य से इस अधिनियम को लाया गया। अब मैं कुछ महत्वपूर्ण बातें इस अधिनियम के बारे में आपको बताता हूँ। सबसे पहले किशोर न्याय, बालकों की देख रेख और संरक्षण अधिनियम जो कि अभी भी 2015 के एक्ट के नाम से है, जिसमें 2021 में कुछ महत्वपूर्ण प्रावधानों को संशोधित किया गया। ये एक्ट नंबर 2 ऑफ 2016 कहलाता है। इसकी जो एसेंट थी वो माननीय राष्ट्रपति महोदय द्वारा 31 दिसंबर 2015 को दी गई और ये 15 जनवरी 2016 से ये अधिनियम 2015 का प्रभावशील हुआ। महत्वपूर्ण बात यह है कि ये होल ऑफ इंडिया एप्लीकेबल है, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर, मतलब संपूर्ण भारत पर तथा जम्मू कश्मीर राज्य पर ये JJ act 2015 के प्रावधान लागू हैं। इसमें टोटल 10 चैप्टर हैं तथा धाराएं 112 हैं। डेफिनेशन जो क्लॉज है वो इसमें करीब 61 परिभाषाएं दी गई हैं, जिसमें से कुछ ही महत्वपूर्ण परिभाषाएं मैं आपको धारा वाइज उसके क्लॉज जो है उनके द्वारा के बारे में बताता हूँ। तो ये 112 जो टोटल सेक्शन है, इनमें सेक्शन 2 में डेफिनेशंस दी गई हैं। जो 61 परिभाषाएं हैं इनमें एबंडेंट चाइल्ड क्या है, अर्थात परित्यक्त बालक क्या है, जिसे दूसरे किसी उनके माता पिता द्वारा परित्यक्त कर दिया गया है, छोड़ दिया गया है। एडॉप्शन यानी दत्तक ग्रहण के बारे में परिभाषा की गई है। आफ्टर केयर यानी पश्चातवर्ती देखरेख क्या होगी, बेगिंग क्या होगा, भीख मांगना, ये चाइल्ड ट्रैफिकिंग जैसे घाव कर दिया, क्षति अंग विकार आदि कर दिए जाते हैं किन्हीं भी गैंग के द्वारा और उनसे भीख मंगवाई जाती है। इसके अलावा बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चाइल्ड क्या है, सर्वोत्तम बालक का हित क्या है, चाइल्ड क्या है। इसके अलावा child in need care and protection, child friendly, child welfare officer कौन है, चिल्ड्रन कोर्ट कौन सी है, कॉर्पोरियल पनिशमेंट क्या है, और इस तरह के इसमें हीनियस ऑफेंसेस कौन कौन से हैं, इंटर कंट्री एडॉप्शन क्या है, ये सब धारा 2 में परिभाषाओं में दिया गया है। अब इस एक्ट का जहां तक प्रश्न है, जो कि juvenile justice care and children protection act कहलाता है, 2015 का था और इसमें 21 में महत्वपूर्ण संशोधन निर्भया केस होने के बाद भारत की संसद द्वारा किए गए। इसमें मार्च 2021 के अमेंडमेंट में मार्च 2021 में लोकसभा ने इसे पास किया, जुलाई 2021 में राज्यसभा ने पास किया, 7/8/2021 को माननीय राष्ट्रपति महामहिम द्वारा इसको एसेंट दी गई। ये women's and child development department जो सेंट्रल का है, केंद्र का है, उसके अधीन WCD जिसे शॉर्ट में कहते हैं, के अधीन कार्य करता है। अब जुवेनाइल्स के प्रोटेक्शन के लिए जो भी प्रोविजन इस एक्ट में बनाए गए थे, उसके अलावा इसमें एडॉप्शन की भी व्यवस्था की गई। एडॉप्शन अर्थात दत्तक ग्रहण, कोई भी व्यक्ति उसके माता पिता या समाज के किसी व्यक्ति को लेता है तो ये इस अधिनियम के अंतर्गत इसमें भी प्रावधान रखा गया है। जैसा कि मैंने अभी बताया, ये पूरे इंडिया और जम्मू कश्मीर में एप्लीकेबल है। इसमें NCPCR national committee for protection child need, इसकी इसलिए आवश्यकता ये बनाई गई है। CCI है, चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस हैं जो इसकी देखरेख करते हैं। CCI के के सर्वे में चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन में 1.5% भी उसका कंप्लाई नहीं पाया गया जब इसका एक सर्वे किया गया। सर्वे में 29% ऐसे सीसीआई थे जो मेजर शॉर्टकमिंग में आए और एक भी ऐसा सीसीआई जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के तहत नहीं पाया गया जिसमें 100% इस एक्ट के कॉम्प्लायंस या प्रोविजंस को फॉलो किया जा रहा हो। सीडब्ल्यूसी में चाइल्ड वेलफेयर कमेटी भी रखी गई है जो बच्चों के हित में काम करती हैं, कि उसमें लाइसेंस डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा दिए जाने का प्रोविजन रखा गया है। गवर्नमेंट लाइसेंस प्रदान करती है, पहले ये 3 महीने के लिए देती है और उसके बाद 6 महीने तक उसको एक्सटेंड कर सकती है। यदि उस पीरियड में भी किसी कारण से नहीं मिला है तो उस पर सरकार विचार करती है। इसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एडीएम को वर्तमान में पावर दिए गए, जिला दंडाधिकारी और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को। शुरू में ये सेक्शन 61 जो इस एक्ट का है, इसके अंदर कोर्ट को पावर थी, क्योंकि न्यायालय ओवरबर्डन है, सिविल और क्रिमिनल केसेस का उन पर इतना बोझ है कि उसके कारण वो सही ढंग से इसकी मॉनिटरिंग नहीं कर पाते हैं। इस कारण ये अमेंडमेंट 2021 का जो लाया गया है, इसमें सेक्शन 61 वगैरह के जो पावर पहले सिविल कोर्ट्स को थे वो अधिकार डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एडीएम को दे दिए गए और जुवेनाइल्स को एडॉप्शन देने के पावर भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एडीएम को है। तो इस तरह मॉनिटरिंग पावर डीएम या एडीएम जो भी के आदेश से कोई व्यक्ति एग्रीव्ड है तो वो डिविजनल कमिश्नर के यहाँ इसकी अपील उस एग्रीव्ड ऑर्डर से कर सकती है, डीएम या एडीएम के ऑर्डर के विरुद्ध। इसमें जुवेनाइल विद कंफ्लिक्टेड लॉस से संबंधित और juvenile need of care and protection, तो इसमें 7 इयर्स ऑफ मिनिमम पनिशमेंट रखा गया है। 3 से 7 साल के पनिशमेंट को पहले सीरियस ऑफेंस की कैटेगरी में रखा जाता था, बिलो 3 इयर्स की पनिशमेंट को पेटी ऑफेंसेज माना जाता था। एक महत्वपूर्ण मामला Shilpa Mittal versus Delhi state of NCT Delhi में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने ये कहा कि सेक्सुअली जो वायोलेंट क्राइम है उसमें सीरियस ऑफेंस की कैटेगरी में इसको रखा जाए और 2021 के अमेंडमेंट से ये सीरियस ऑफेंस में रख दिया गया। तो ऐसी स्थिति में मॉनिटरिंग के लिए डीएम या एडीएम इसके लिए समय समय पर पूरी जानकारी लेंगे और सीरियस ऑफेंसेज अंडर आईपीसी और एनी अदर लॉ में जो है वो क्रिमिनल बैकग्राउंड के जो लोग हैं उनकी व्यवस्था सीरियस ऑफेंस में 7 वर्ष तक की जैसी मैंने बताई रखी गई है। तो इस तरह juvenile justice care and protection act 2015 में ये रिहेबिलिटेशन के लिए बनाया गया है। आज़ाद होने पर जब तक कोई एक्ट नहीं था तो प्रेसिडेंसी टाउन जैसे कि मद्रास, कैलकाटा, बेंगलोर, बॉम्बे आदि में ये प्रोविजंस पुराने थे। चिल्ड्रन एक्ट पुराना 1960 में आया था। J&J act फिर जैसा कि मैंने अभी बताया 2000 में आया, उसके बाद 2015 2000 का एक्ट रिपील कर दिया गया और उसका संशोधन 2021 में किया गया। मेजर रीजन यही था कि निर्भया केस में जब जुवेनाइल जो कि छोड़ दिया गया था, उसमें 3 साल के लिए उसे बाल सुधार गृह में भेजा गया था, उस पर से समाज में काफ़ी इसका विरोध हुआ और उसको देखते हुए अब 16 से 18 वर्ष के बीच के हीनियस ऑफेंसेस पर भी उसे एडल्ट की तरह ही ट्रीट किया जाएगा जैसे वो मेजर हो। जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड ये डिसाइड करेगा कि उसको क्या पनिशमेंट वगैरह देना है। कॉन्स्टिट्यूशन की जैसा कि मैंने बताया, ये main article 15 clause 3, article 20A, 21A, article 24, article 39 E and F और आर्टिकल 45 तथा फंडामेंटल ड्यूटीज में इस बारे में प्रोविजन है। अब 2021 के अमेंडमेंट के द्वारा एडॉप्शन, जैसा कि मैंने डीएम और ईडीएम का बताया, गोद लिया जा सकता है। अनाथ बच्चे, इसमें ऑर्फन्स की भी व्यवस्था की गई है, किसके द्वारा ली जाएंगे, कौन अनाथ बच्चे कहलाएंगे। सरेंडर चाइल्ड, जिनके माता पिता ने उन्हें सरेंडर कर दिया है। तो इस प्रकार जो 2021 के अमेंडमेंट में जो जुवेनाइल की एज है वो दोनों की, चाहे वो जेंट्स हो या लेडीज हो, उसकी एज 18 साल कर दी गई है। तो मैंने संक्षेप में ये आपको जुवेनाइल जस्टिस के case care and protection of children act 2015 और 21 जो अमेंड हुआ है उसके प्रोविजंस को बताने का प्रयास किया। तो इस तरह सरल भाषा में मैंने आपको किशोर न्याय, बालकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम 2015 के महत्वपूर्ण प्रावधानों को इस वीडियो में बताया। यदि ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक शेयर करें, दोस्तों मित्रों परिचितों को भेजें। चैनल से यदि नहीं जुड़े हैं तो आपसे अनुरोध है कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। यूट्यूब पर ये मेरा चैनल है। मैं रिटायर न्यायाधीश समाज की सेवा के उद्देश्य से अपने जो भी मैंने ज्ञान छोटा मोटा कमाया है उसको आपके लिए इस चैनल के माध्यम से समर्पित कर रहा हूँ। मैं आपका अत्यंत आभारी हूँ। चैनल में मुझे काफ़ी भरपूर सहयोग मिल रहा है। मेरे करीब करीब 7550 सब्सक्राइबर भी हो गए हैं। आपको चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। Thank you for watching this video. इस वीडियो में यहीं तक, कल फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you for watching this video. नमस्कार।